समस्कार दोस्तों श्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल यूर न्यू डारेक्शन में साउट सेंट्रल रेलवे में दसवी पाश के अभ्यार्थियों के लिए आवेदन मांगे गए हैं किसी भी राज जी के आप अभ्यार्थियों यहां पर आवेदन कर सकते हैं आवेदन आप घर बैठे कर सकते हैं कोई फीज आपको नहीं देनी पड़ेगी और घर बैठे ही आप इसका जो इंटर्व्यू है ओभी दे पाएंगे कोरोना वायरस संक्रमन भरत में बहुत ही जदा तेजी से हो रहा है उसके चलते यह भरती निकाली गई है श्वास्त विभाग की रेलवे में तो अगर आप इच्छू हैं चाहते हैं कि नोगरी यह मिल रहा है आपको तो आप कैसे अबदन करेंगे कैसे आपका परिक्षा होगी कैसे क्या होगा इस सभी इंफॉर्मेशन मैं इस वीडियो में डेटेल से आपको दूँगा लेकिन उसके लिए आपको करना होगा इस वी वीडियो को पूरा देखें और वीडियो पशंद आने पर लाइक जरूर करें यह ओफिशल नोटिफेकेशन 4 अप्राइल 2020 को जारी किया गया है साउंड सेंट्रल रेलवे के हैड क्वाइटर के द्वारा यहां पर यह नोटिफेकेशन है नोटिफेकेशन शंख्या भी आप चाहते हैं खुद देखना तो आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाईएगा वहां टेली गराम का लिंक मिलेगा उसे जॉइन करिएगा वहां पर आपको यह पेडिया फाइल मिल जाएगी कोरोना आप देखिए हाँ पर साब साब इस नोटिफेकेशन में कहा गया है कि कोरोना वाइरस के चलते ये भरती निकाली गई है हेल्थ डिपार्टमेंट में इमर्जंसी भरती है ये ठीक है तो सबसे पहला पद यहां पर देखिए सबसे पहली है अभी मैं हाई स्कूल पास के लिए भी दिखाऊंगा नौ पद है इसके लिए आपको 95,000 रुपए सेलरी मिलेगी लेकिन जिन अभ्यारतियों के पास MBBS की डिगरी है वही केबल इसके लिए आवधन करेंगे आयू की गणना एक अप्रेल 2020 के अधार पर करी जाएगी फिलहाल इस पोस्ट के लिए 54 वर्स आयू रखी गई है अब बात करते हैं दूसरी पोस्ट की त 34 कुल पोस्ट हैं 75,000 रुपएस के लिए सेलरी मिलेगी MBBS डिगरी यहां पर भी मांगी गई है एज शेम जो आपकी फर्स पोस्ट ही उसके रुसार चववन वर्स ठिक अब जो अगली पोस्ट है वो है नर्सिंग की नर्सिंग सुप्रेंडिंट की आपर वेकेंसी 77 वेकें का कोई स्कूल नर्सिंग सर्टिफिकेट है तब भी यहां पर आवयदन कर सकते हैं अब उसके बाद अगली जो पोस्ट है वो लैब असिस्टेंस की पोस्ट है इसके लिए केवल साथ पोस्ट है 21,700 रुपए सेलरी मिलेगी 10 प्लस 2 साइन साइड अगर आप हैं तो यहां प अगली पोस्ट है हॉस्पीटल अटेंडेंट की सततर बड़े पद हैं सततर वेकेंसी हैं 18,000 रुपए सेलरी मिलेगी अगर आप दसवी पास हैं केवल दसवी पास तब भी आवयदन कर पाएंगे अगर आप ITI पास हैं तब भी आवयदन करेंगे तो यहां पर इस पोस्ट क काम क्वालिफेकेशन की हैं इसमें अगर नर्सिंग में चाहें तो नर्सिंग में भी आवयदन कर सकते हैं उसके बाद अवयदन करशे करना है देखिए आप पर हाउट टु अप्लाइए में पूरे डेटेल से आपको बताया गया है कि यहां पर यह ऐमेल आइडी दिये है इस email id पर आप आपको जो अभी मैं form दिखाऊंगा उस form को fill up करने के बाद सारे documents भेजने हैं ठीक या फिर आप इस whatsapp नंबर पर 9701370624 पर 15 अप्राइल 2020 से पहले आपको यह भेज देना है ठीक है तो अंतिम जो तारीक है वो 15 अप्राइल 2020 है 15 अप्राइल 2020 से पहले आपको सारे documents send करने हैं और इसका जो इंटर्व्यू है वो 18 अप्राइल 2020 को करवाया जाएगा ठीक अब यह इंटर्व्यू जो आपका है वो वीडियो कॉल वार्टसप के वीडियो कॉल के माध्यम से होगा यहाँ पर देखिए बताया गया है इसमें वीडियो कॉल की जाएगी आपके डिया जाएगा इसके जरिए वीडियो कॉल को डाउनलोड करके चरूर पढ़िएगा notification वीडियो के description box में telegram link है उसे join करने के बाद वहाँ पर आपको यह notification देखने को मिल जाएगा ठीक है तो यह पूरा यह official notice है अब यह इसका form है जो की offline है अब इस form को पूरा fill up करना है फोटो लगाना है अपना सबसे पहले आपको whatsapp mobile number देना है नेम और बोस्त देना है नेम देना है father name permanent address date of birth और email address education चारी आपकी जो qualification है वो आपको fill करनी है ठीक है इस सबी चीज़े fill करने के बाद date place और signature ने आपको करना है और इससे scan करके आपको whatsapp या email के बादेम से send करना है साथी शाथ आपको अपने सारे documents भी भेजने अनिवार है तो इस प्रकार से भरती का पूरा process आपको करना है मुझे उमीद है कि आपको अच्छे से समझ में आया होगा कोई जी जिगर नहीं समझ में आई तो जरूर कमेंट बाक्स में कमेंट करिएगा आपको रिपलाइ किया जाएगा वीडियो की जानकारी पसंद आयो तो लाइक करिए और इस तरह की job updates के लिए चैनल को subscribe करके बिल आइकन चलू दाएगे